Hello students, welcome back to my channel. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं antiperspirants and deodorants के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
antiperspirant and deodorant के बारे में। तो इसका Introduction जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है a deodorant is a product applied to the body to prevent body odour caused by the bacterial breakdown of perspiration in armpits, feet and other areas of the body and do not reduce wetness. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो डिओड्रेंट रहता है, ये जो प्रोडक्ट रहता है, इसको हम लोग बॉडी में अप्लाई करते हैं किस चीज के लिए? Prevent body odour, body odour को कम करने के लिए इसको अप्लाई करते हैं। ये किसके कारण से होता है? जैसे बोले बॉडी ऑर्डर किसके कारण से आता है, तो फिर बैक्टीरिया के ब्रेकडाउन होने के कारण से। जो परस्पिरेशन जो होता है, यानी कि जो पसीना आता है हमारे आर्म पिट्स में आता है, फीट में आता है, कई सारे बॉडी के कई सारे पार्ट्स में जो है, कई सारे एरियाज में जो है पसीना आने के कारण से जो बॉडी ऑर्डर्स प्रोड्यूस होता है उसको कम करने के लिए जो है हम लोग क्या करते हैं, डिओड्रेंट्स का यूज करते हैं। अब आगे जैसे देखें तो a sub group of deodorant antiperspirant affects odour as well as prevent sweating by affecting sweat glands. अब इसमें जैसे देखें जो हमारा डिओड्रेंट हो गया, antiperspirants हो गया, ये क्या करता है हमारे बॉडी ऑर्डर को कम करने के लिए क्या करता है, ये स्वेट जो आते रहता है उसको रोकता है। मतलब कि जो स्वेट ग्लैंड रहता है उस पर ये इफेक्ट करता है, जिसके कारण से जो है स्वेट जो है वो कम आता है और उसके कारण से जो ऑर्डर है, बॉडी ऑर्डर जो है वो भी कम आने लगता है। तो ये जो है इस तरीके से वर्क करता है। इसमें अब आगे एक और टॉपिक है जिसको हम लोग बोल सकते हैं hyperhidrosis. hyperhidrosis का केस ये रहता है जिसमें बहुत ज्यादा मात्रा में स्वेटिंग होना, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, hyperhidrosis बोलते हैं। अब इसमें जैसे बोला जा रहा है hydrosis, hyperhidrosis is a sweating in excess of that required for normal thermoregulation and is a condition that usually being in either childhood or adolescence, है ना। अब इसमें जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है कि जो hyperhidrosis है एक तरीके का नॉर्मल प्रोसेस है जिसमें बहुत ज्यादा मात्रा में जो है वो पसीना आता है। ये एक तरीके का नॉर्मल थर्मो रेगुलेशन प्रोसेस रहता है। अब ये जो प्रोसेस जो है ये ज्यादातर जो है वो चाइल्डहुड यानी कि बचपन में जैसे देखें या फिर किशोरावस्था में ये चीज जो है वो देखा जाता है। अब आगे जैसे देखें पर्सपिरेशन फिजियोलॉजी के बारे में कि किस तरीके से पसीना आता है उसके बारे में, तो फिर when the body temperature rise the sympathetic nervous system stimulates the sweat glands to secrete water to the skin surface where it is cool the body by evaporation. Those sweats is an important mechanism for temperature control. अब इसमें जैसे देखें तो फिर पर्सपिरेशन फिजियोलॉजी के बारे में, तो इसमें बोला जा रहा है कि जो हमारा बॉडी टेम्परेचर जैसे बढ़ता है तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है वो क्या होता है, स्टिमुलेट होता है, जिसके कारण से जो स्वेट ग्लैंड रहता है वो क्या सिक्रेट करता है, वाटर को सिक्रेट करता है हमारे स्किन के सरफेस पे, और उसको क्या करता है हमारे बॉडी को ठंडा करने के लिए वो वहां से क्या करता है, जो वाटर को सिक्रेट करने के बाद उसको इवोपरेट करते रहता है, जिसके कारण से जो है हमारा जो बॉडी है वो ठंडा होते जाता है। तो एक तरीके का इंपॉर्टेंट प्रोसेस रहता है, इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म रहता है टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए हमारे बॉडी के अंदर। तो इस तरीके से इसका फिजियोलॉजी है। आगे जैसे देखें अब इसमें आगे जैसे देखिए डिओड्रेंट्स एंड antiperspirants के बारे में, तो फिर डिओड्रेंट्स एंड antiperspirants को थोड़ा सा इसको क्लासीफाई करके अच्छे से मैंने नोट्स आप लोग के लिए तैयार किया। तो इसमें फर्स्ट जैसे देखें odour and perspiration. And odour के बारे में जैसे देखें तो ऑर्डर किसके कारण से प्रोड्यूस होता है, तो फिर sebaceous gland and sweat gland, इन दोनों के कारण से ही हमारे बॉडी में ऑर्डर प्रोड्यूस होता है। परस्पिरेशन जैसे देखें तो फिर regulation of body temperature, body temperature बढ़ने के कारण से जो है पसीना आता है, है ना, बढ़ता है, पसीना बहुत ज्यादा आता है। सेकेंड है elimination of lactic acid, lactic acid के एलिमिनेशन के कारण से भी ये जो है देखा जाता है। अब इसमें आगे जैसे देखें तो फिर हमारा आता है सेबेशियस ग्लैंड में सीबम आ जाता है, सीबम का सिक्रेशन होते रहता है जिसमें cholesterol, its ester and palmitic stearic acid, either ester, ये सब चीज इसके अंदर आ जाते हैं। अब सेकंड जैसे देखें स्वेट ग्लैंड, स्वेट ग्लैंड्स के बारे में जैसे बोला जाए कि ये दो टाइप से स्वेट ग्लैंड्स रहते हैं, एक रहता है हमारा इक्राइन ग्लैंड्स एंड सेकंड है एपोक्राइन ग्लैंड्स। इक्राइन ग्लैंड्स के बारे में जैसे देखें तो ये जो है हमारे पूरा ऑल ओवर बॉडी में जो है वो प्रेजेंट रहता है। सेकंड जैसे एपोक्राइन ग्लैंड के बारे में जैसे देखें तो फिर ये पोस्ट प्यूबर्टल, मतलब प्यूबर्टल के बाद जो है ये चीज जो है वो देखा जाता है। ये वाला जो ग्लैंड है वो एक्टिव प्रोसेस में, एक्टिव अवस्था में आता है जैसे बोल सकते हैं। अब इसके बाद जैसे देखें hyperhidrosis, जो इसके पहले हम लोग ने थोड़ा सा डिस्कस किया था उसी के बारे में। hyperhidrosis के केस में जैसे देखें तो फिर इंटेंस एक्टिविटी ऑफ इक्राइन, मतलब कि बहुत ज्यादा मात्रा में क्या हो जाता है, एक्टिव फॉर्म में आ जाता है जो हमारा इक्राइन ग्लैंड है वो, जिसके कारण से बहुत ज्यादा जो है वो स्वेटिंग होता है। 25,000 इन ईच ऑक्सिलरी वॉल्ट्स, मतलब कि 12 ग्राम ऑफ स्वेट पर आवर, यानी कि 12 ग्राम जो है वो स्वेट जो है वो सिक्रेट करता है हर घंटे। तो ये जो है हमारे बॉडी के लिए थोड़ा सा इंजूरियस हो जाता है। तो इस तरीके से इसमें बताया जा रहा है। तो ये थोड़ा सा हार्मफुल भी रहता है हमारे बॉडी के लिए इतना ज़्यादा स्वेटिंग होना। mechanism of action जैसे देखें तो फिर antiperspirant के mechanism of action के बारे में जैसे देखें तो इसको इसमें अच्छे से समझ में आ जाएगा आप लोग को। अब इसमें जैसे इसके mechanism of action के बारे में जैसे देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है antiperspirant is apply to the skin surface, its active ingredients like aluminium salt. अब जैसे देखें कि antiperspirant किस तरीके से वर्क करता है हमारे स्किन के सरफेस पे, हमारे स्वेट ग्लैंड्स पे, उसके बारे में जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है कि जो antiperspirant रहता है उसको हम स्किन पे अप्लाई करते हैं, स्किन के सरफेस पे अप्लाई करते हैं। जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स रहते हैं जैसे कि एल्यूमिनियम सॉल्ट हो गया, उसको जैसे अप्लाई करेंगे तो वो क्या होगा, dissolve in a sweat and moisture at the skin surface. जो हमारी स्किन के सरफेस पे जो मॉइस्चर रहेगा, स्वेट रहेगा, उसके साथ वो क्या हो जाएगा, अच्छे से डिसॉल्व हो जाएगा। That dissolve substance which create a small temporary plug near the top of the sweat glands. अब ये क्या करेगा, वो अच्छे से उस जगह पे डिसॉल्व होके ये क्या करेगा, जो स्वेट ग्लैंड्स रहते हैं वहां उसके टॉप में क्या हो जाएगा, ये प्लग की तरह चिपक जाएगा वहां पे, यानी कि एक तरीके से ब्लॉक करेगा उस ग्लैंड को, ठीक है, जहां से स्वेटिंग आते रहता है, जहां से स्वेट निकलता है उस ग्लैंड को क्या करेगा वो ऊपर से उसके टॉप से उसको ब्लॉक कर देगा। Reduce the amount of sweat that is secreted to the skin. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो स्वेट बहुत ज्यादा मात्रा में निकल रहा था उसको क्या करेगा, वो उसके सेक्रेशन को कम कर देगा, क्योंकि वो क्या कर दे रहा है यहाँ पे ब्लॉक कर दे रहा है उसके ग्लैंड्स को। तो उस तरीके से वहां से स्वेटिंग जो है वो बहुत ही कम हो गया, यानी कि एक तरीके से बोले वो स्वेटिंग को रोक देता है, कम कर देता है, रिड्यूस कर देता है। अब इसको मैं थोड़ा सा डायग्रामेटिकली आप लोग के लिए थोड़ा सा इस पे बताया कि किस तरीके से ये वर्क करता है जो antiperspirant रहता है वो। तो ये हो गया हमारा स्किन सरफेस, ये हो गया हमारा पर्सपिरेशन वाला प्रोसेस, जहां से ये हमारा जो है स्वेटिंग जो है होता है, ये स्वेट जो है बाहर आता है स्किन के सरफेस पे। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, antiperspirant को अप्लाई कर रहे हैं स्किन के सरफेस पे, है ना। यहाँ से हमारा जो है पर्सपिरेशन हो रहा है, ये जो है हमारा ग्लैंड है, अप्लाई antiperspirant, यहाँ पे antiperspirant हमने अप्लाई किया स्किन के सरफेस पे। अब ये क्या करेगा, यहाँ पे ग्लैंड के अंदर थोड़े से जाएगा, थोड़ा सा जाने के बाद ये क्या करेगा, इस एरिया उस ग्लैंड के अंदर जैसे आता है तो वो क्या होने लग जाता है, वहां पे उस पर्सपिरेशन के साथ क्या हो जाता है, मिक्स हो जाता है, जिसके कारण से जो हमारा antiperspirant रहता है वो उसके कॉन्टेक्ट में आने के बाद स्वेल हो जाता है। स्वेल के होने के बाद उस जगह को वो क्या करता है, अच्छे से ब्लॉक कर देता है। ब्लॉक करने के बाद वो स्वेटिंग जो होना था बहुत ज्यादा मात्रा में जो हो रहा था उसको वो कम कर देता है इस एरिया को ब्लॉक करके। तो इस तरीके से ये जो है antiperspirant जो है वो वर्क करता है। I hope आप लोग को अच्छे से ये चीज जो है वो मैकेनिज्म जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। आगे जैसे देखें तो इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स फॉर antiperspirant के बारे में कि किस तरीके से हम लोग इसको फॉर्मुलेशन करते हैं, बनाते हैं। तो उसमें फॉर्मुलेशन में हम कि एक्टिव इंग्रेडिएंट्स में क्या क्या यूज करते हैं, तो उसमें फर्स्ट है हमारा एल्यूमिनियम क्लोरोहाइड्रेट हो गया, एल्यूमिनियम क्लोराइड हो गया, basic aluminium nitrate, basic aluminium iodide, magnesium aluminium chloride. तो इन सब एक्टिव इंग्रेडिएंट्स का जो है हम लोग यूज करते हैं किस चीज के लिए, antiperspirant प्रिपेयर करने के लिए। टाइप ऑफ antiperspirant के बारे में जैसे देखें तो फिर ये तीन टाइप से रहता है। फर्स्ट है एरोसॉल, स्टिक एंड क्रीम। इन तीन टाइप से जो है antiperspirant जो है वो देखा जाता है। फॉर्मुलेशन जैसे देखें तो फिर formulation of dry antiperspirant में क्या क्या यूज करें, जैसे कि पाउडर फेस इंग्रेडिएंट हो गया, लिक्विड फेस इंग्रेडिएंट्स। तो ये सब जो इंग्रेडिएंट का यूज करके हम लोग क्या करते हैं, antiperspirant का फॉर्मुलेशन करते हैं। antiperspirant फॉर्म क्रीम, अगर क्रीम के टाइप में अगर प्रिपेयर करें तो उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट लग रहे हैं तो उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, तो आप लोग अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं। एरोसॉल के फॉर्म में जैसे डिओड्रेंट प्रिपेयर करें तो क्या क्या इसमें इंग्रेडिएंट्स लग रहे हैं, तो फिर ये सब चीज जो है इसके अंदर आ जाते हैं। तो ये एक बेसिक से आप लोग के लिए नोट्स हो जा रहा है antiperspirant एंड डिओड्रेंट के बारे में। I hope आप लोग को आज का वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा कि क्या होता है antiperspirant एंड Deodorants. काफी टाइम से मैं आप लोग के लिए ये जो वीडियो जो है वो अपलोड नहीं कर रहा था, इसके कुछ कारण थे क्योंकि कॉलेजेस में क्या है अभी इंस्पेक्शन का टाइम था तो उसमें मैं बिजी हो गया था, थोड़ा सा व्यस्त हो गया था, तो उसके कारण से आप लोग के लिए जो एक टॉपिक जो लास्ट वाला बचा था वही छूट गया था, तो उसको आज की क्लास में हमने कवर कर लिया। अगर आप लोग को किसी टॉपिक पे, किसी सब्जेक्ट पे नोट्स चाहिए या फिर वीडियो चाहिए तो मैं उस टॉपिक पे आप लोग के लिए वीडियो जो है वो बनाना चालू करूंगा। आप लोग कमेंट सेक्शन पे, कमेंट बॉक्स पे आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि किस तरीके से, यानी कि कौन सा जो सब्जेक्ट है जिस पे आप लोग को वीडियो चाहिए, तो मैं उस टॉपिक पे जो है वीडियो बनाना स्टार्ट करूंगा। अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें and thanks for watching this video.